नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical number seven पर आप सभी लोगों का। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तों आपके बेरोजगारी भत्ते में जून, जुलाई और अगस्त माह का पेमेंट किस तारीख को आएगा और कब तक आएगा, इसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से देने वाला हूं। तो प्लीज़ दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट जरूर करूंगा कि दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ दोस्तों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और दोस्तों बेल आइकन पे ऑल का ऑप्शन जरूर सेलेक्ट करें। और दोस्तों बेरोजगारी भत्ते से रिलेटेड मैंने बहुत सारी वीडियो पहले से बना रखी है, आप यहाँ पर वीडियोस में जाके वो वीडियो देख सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि जून माह का भत्ता कब आएगा। तो दोस्तों काफ़ी सारे लोगों ने मुझे कमेंट बॉक्स में यह पूछा है कि सर जून माह का पेमेंट कब तक आएगा। तो आप सभी लोगों के डिस्ट्रिक्ट में दोस्तों पिछले महीने ही जून माह का बिल जनरेट हो चुका था, लेकिन दोस्तों अब तक आपके जून माह का पेमेंट नहीं आ पाया है। और दोस्तों लगभग एक या दो परसेंट डिस्ट्रिक्ट में जून माह का भत्ता आ भी गया है। तो दोस्तों सवाल ये उठता है कि आपके डिस्ट्रिक्ट में पेमेंट कब तक आएगा। तो दोस्तों जून माह का पेमेंट तीस जुलाई से पहले आपके अकाउंट में आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि आपके जुलाई का बेरोजगारी भत्ता किस तारीख को आएगा। तो दोस्तों जून माह का पेमेंट आने के बाद उसके दो या तीन दिन बाद दोस्तों आपके जुलाई माह का बिल जनरेट हो जाएगा। यानी दोस्तों लगभग दस अगस्त से पहले आपके जुलाई माह का बिल जनरेट हो जाएगा। और दोस्तों बिल जनरेट होने के पंद्रह दिन बाद आपके जुलाई माह का बेरोजगारी भत्ता भी आ जाएगा।
तो दोस्त
दोस्तों लगभग पच्चीस अगस्त से पहले आपके खाते में जुलाई माह का बेरोजगारी भत्ता भी आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं आखिरी टॉपिक के बारे में कि दोस्तों आपके अगस्त माह का बेरोजगारी भत्ता कब तक आएगा। तो दोस्तों अगस्त माह का भत्ता आपके दोस्तों जुलाई माह का पेमेंट आएगा, उसके दोस्तों दो या तीन दिन बाद आपके अगस्त माह का भी बिल जनरेट हो जाएगा।
तो
यानी दोस्तों आपके लगभग तीस अगस्त से पहले अगस्त माह का बिल जनरेट हो जाएगा। और दोस्तों पंद्रह सितंबर से पहले आपके दोस्तों अगस्त माह का बेरोजगारी भत्ता भी आ जाएगा। अब दोस्तों सवाल ये उठता है कि आपके बेरोजगारी भत्ता समय पे क्यों नहीं मिल पा रहा है। तो दोस्तों ये सारी कंफ्यूजन आपके रोजगार कार्यालय के द्वारा हो पा रहे हैं।
क्योंकि
दोस्तों आपके रोजगार कार्यालय द्वारा बिल समय पे जनरेट नहीं किए जा रहे हैं और दोस्तों पेमेंट का इश्यू दोस्तों ट्रेजरी ऑफिस द्वारा हो पा रहा है, क्योंकि दोस्तों ट्रेजरी से आपके समय पे पेमेंट ट्रांसफ़र नहीं किया जा रहा है, इसलिए दोस्तों आपके बेरोजगारी भत्ता डिले हो पा रहा है, लेट हो पा रहा है। इसके अलावा दोस्तों आपका कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो।